दोस्तों, ऐसे तो इंडोर प्लांट के लिए हम लोग बहुत सारे प्लांट चॉइस करते हैं, लेकिन snake plant बहुत ही सुंदर प्लांट होता है और ये एयर प्यूरीफायर प्लांट है। ये तो आप सबको अब तक पता ही चल गया होगा, क्योंकि गूगल में सर्च करने से एयर प्यूरीफायर के लिए ये फर्स्ट प्लांट आता है। एयर प्यूरीफायर प्लांट क्या है ना, snake plant. इसके बहुत सारे वैरायटीज़ हैं। आज मैं इसे प्रोपोगेट कैसे करते हैं, इसे रिपोर्ट कैसे करते हैं, इसकी मिट्टी कैसे तैयार करेंगे, इसकी देखभाल कैसे किया जाता है, वो सारे बातों को मैं चर्चा करूँगी और आगे मैं दिखाती जाऊँगी रिपोर्ट कैसे करते हैं, रिपोर्ट के लिए मिट्टी कैसे तैयार करें। तो ये मौसम अच्छा है, ये आज है अक्टूबर का बारह तारीख, थर्सडे है, तो आप अभी भी इसे कर सकते हैं, इस सीज़न में कर सकते हैं। इसके बाद तो फिर विंटर आ ही जाएगा, तो उसके बाद करना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि ओस भी पड़ेगी तो पौधे के लिए अच्छा नहीं होगा रिपोर्ट करने के बाद। तो अभी ये सीज़न भी अच्छा है, अभी टाइम अच्छा है इसके लिए। तो कभी-कभी हल्की-फुल्की बारिश भी हो रही है तो टाइम अच्छा है, आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं। या तो नया प्लांट अगर लाते हैं snake plant, तो इसे भी, उसे भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं। मिट्टी कैसे तैयार करें तो चलिए बता देती हूँ। मैं जैसे अपने प्लांट को रिपोर्ट करती हूँ तो देखिए ये राइजोम से भी ग्रो हो जाता है, पत्तों की कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। देखिए ये वाली राइजोम जो है, मैंने कुछ प्लांट कुछ दिन पहले मैंने रिपोर्ट किया तो कुछ राइजोम बहुत सारे निकले हुए थे मेरे पास, कुछ सरे भी थे कुछ, फिर भी मैंने उसे ऐसे ही फेंक के रखा था, उसी में से ये प्लांट निकले हुए हैं और मैंने इसे कट कर दिया। कुछ सर गया है इसके राइजोम तो उसे मैं अलग से कर दूंगी, लेकिन सभी से पप निकल गए हैं। तो इसके राइजोम देखिए इस तरह से मिट्टी के नीचे अंदर ही अंदर ये सीधी चलती रहती है और प्लांट ऊपर से पप इसके निकलते रहते हैं। तो आप इसे तोड़कर आसानी से बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। इस तरह से देखिए यहाँ पे एक दो तीन प्लांट अभी और छोटे टुकड़े में अगर करेंगे, राइजोम को लगा देंगे तो उसमें से भी बेबी पप निकल जाएंगे कुछ ही दिनों में। तो इसकी केयर कैसे करें वो मैं बताऊंगी। और देखिए इसमें थोड़ा सा ये जो ग्रोइंग बैग है ना, इसमें भी एक पड़ा हुआ था राइजोम, तो इसमें देखिए वो जो होल बना रहता है उसी में से ये प्लांट निकला हुआ था। तो चलिए आज इसे हम रिपोर्ट कर लेते हैं। जो रूट रॉट हो गया था, इसके जो राइजोम रॉट हो गए तो उसे मैंने हटा दिया और इसको मैं लगा दूंगी। और ये वाले डब्बे में, ऐसे ही डब्बे में मैंने लगाया था, एक प्लांट लगाया था, उसमें से काफ़ी सारे हो गए, कुछ ही महीनों में हो गए। और अभी इस बारिश के सीज़न में, पूरी बारिश में ये पूरा एकदम टेरेस में मेरा पड़ा हुआ था, काफ़ी बारिश हुई, पानी हुआ, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं देखभाल किया और मैं खाद तो देती ही नहीं हूँ, बहुत कम रेयर मैं देती हूँ। और इस कप में भी मैंने लगाया है, अगस्त के लास्ट वीक में ही लगाया है मैं। ये कप ऐसे बेकार पड़ा हुआ था, कोई होल भी नहीं है कप के भीतर। और अगस्त के लास्ट वीक में मैंने लगाया और देखिए बड़ा वाला जो है वो मेन है और वही प्लांट मैंने लगाया था और साइड से देखिए पप्स भी निकले हैं। तो इसे भी मैं आज अलग कर दूंगी और मैं इसके लिए दो प्लांटर ले रही हूँ। नीचे काफ़ी होल है, ये मुझे एक एक प्लांटर बीस रुपये करके मिले हैं। और आप इस समय प्लांटर ले सकते हैं, छोटे-छोटे होल आप कर सकते हैं, होल चेक कर लीजिएगा अगर काफ़ी सारे होल है, जैसे मेरे इस प्लांटर में बहुत सारे होल है तो मुझे कवर करना पड़ेगा। मैं एक एक टाइम किसी भी जो भी मेरे सामने रहता है मैं उसे कवर करती हूँ। कभी मैं मोटा जो माउंट बोर्ड का कागज़ रहता है या कोई भी पेपर रहता है या कुछ भी कपड़े रहते हैं या तो कंकड़ पत्थर जो भी रहता है उससे मैं होल को कवर करती हूँ। अभी मेरे पास कोकोनट के हस्क थे तो मैं उसी से मैं कवर कर रही हूँ। ये भी बहुत अच्छा होता है, ये पानी को सोख के रखता है। अगर एक्स्ट्रा पानी है तो वो अपने आप अपने में सोख के रखता है। और कुछ ये मिट्टी मेरे पास है, गार्डन सॉइल भीगा हुआ था क्योंकि टेरेस में पड़ा हुआ है, बारिश कभी-कभी हो रही है तो ये भींगी मिट्टी है, गीली है मिट्टी। और ये देखिए कंस्ट्रक्शन के काम में जो आते हैं ना पत्थर, वही पत्थर मैंने लिया है जो मैं ये sansevieria के लिए यूज़ करती रहती हूँ। ये दोनों प्लांटरों को मैं इस तरह में पॉटिंग मिक्स तैयार करूँगी। इसके लिए पॉटिंग मिक्स जो चाहिए उसके लिए 50-50 आप ले सकते हैं गार्डन सॉइल और ये कंकड़ पत्थर जो भी आपके पास रहेगा। तो मैं इस तरह के कंस्ट्रक्शन वाले जो भी पत्थर आते हैं ना वो मैं रख देती हूँ बोरी में भरकर। और इस तरह के प्लांटरों को जब मैं शिफ्ट करती हूँ, नए-नए प्लांट में लगाती हूँ या मुझे गिफ्ट देना होता है, मैं प्लांट बनाती रहती हूँ, एक का दो, दो का चार, तो मैं इस तरह से मिट्टी को तैयार कर लेती हूँ। और देखिए इस तरह से देखिए बड़े-बड़े पत्थर भी है, मैं सभी को इसी में रख दूँगी। और मिट्टी और मैं चूँकि अलग से इसकी पॉटिंग मिक्स तैयार नहीं किया उसीलिए मैंने पॉट में ही दोनों को एक साथ दे रही हूँ, फिर बाद में मैं इसे मिक्स कर दूँगी। और दोनों के एक ही साथ मैं तैयार कर रही हूँ। दोनों प्लांटरों में दो तरह के प्लांट मैं लगाऊंगी, एक तो वो ड्वार्फ वैरायटी का मैं लगाऊंगी और एक जो वेरीगेटेड है वो मैं लगाऊंगी। एक और बात है snake plant की, अगर आप पत्तियों को काट कर लगाएं उससे भी रूट निकल जाते हैं, उससे भी पप्स निकल आते हैं। अगर ये जो मैं आप जो देख रहे हैं मेरे पास ज़्यादातर प्लांट है मेरा येलो बॉर्डर वाली, उसको अगर आप पत्ते से काट के लगाते हैं तो उसमें पप जब निकलेंगे वो पत्ते पत्तियाँ लेकिन वो वेरीगेटेड वाली नहीं आएंगी, पीली बॉर्डर वाली नहीं आएंगी, उसमें से आपको हरी वाली पत्ती, पूरी हरी पत्ती रहेंगी, बीच में वाइट लाइन आपको दिखेगा लेकिन वो बॉर्डर पीला बॉर्डर नहीं आएगा। तो अच्छा होता है अगर आप पत्ते से निकल लगाते हैं पत्ता कटिंग करके तो आपको अलग ही वैरायटी निकलेगा, उसकी पप निकलेंगे। और अगर आप राइजोम से निकल लगाते हैं तो राइजोम तो सेम ही, जो प्लांट आप राइजोम का लगाएंगे वही प्लांट आपको मिलेगा। तो दो तरह से ऐसे लगाया जाता है और पानी में भी आप लगा सकते हैं। और ये मेरा ड्वार्फ वैरायटी का है, इसकी मदर जो प्लांट है वो मेरा दूसरे प्लांटर में है, ये मुझे गिफ्ट मिला था, मेरी स्टूडेंट मुझे दी थी। तो चलो एक का दो तीन हो गया है। ये कप में मैंने अगस्त के लास्ट वीक में ही लगाया था और ये छोटा वाला मैंने कप में लगा दिया, रख दिया उसी में। और ये जो बड़ा वाला है वो अभी और भी बड़ा मैच्योर हो गया है, इसे मैं इसमें शिफ्ट कर रही हूँ।
और कुछ ही दिनों में मैं ये दोनों प्लांटरों को तैयार करके मैं गिफ्ट भी दे दूँगी। और ये छोटा वाला मेरा तैयार हो गया है और बड़े वाले में मैं बड़ा जो snake plant है वो डब्बे वाली उसको लगाऊँगी। इसको देखभाल करना बहुत आसान होता है, चलिए बता देती हूँ इसको देखभाल कैसे करेंगे। मैं तो बहुत ही ईजी वे में करती हूँ। मैंने बहुत साल पहले, लगभग दो साल पहले या डेढ़ साल पहले मैंने एक वीडियो डाला हुआ था, आप लोग ने बहुत सराहा किया है उसको। वो वीडियो मैंने जो डाला हुआ था वो लॉकडाउन से, लॉकडाउन के समय की है वो वीडियो थी, क्योंकि उस समय मेरे snake plant मेरे दूसरे घर में पड़ा हुआ था, लगभग तीन चार महीने उसमें कोई पानी नहीं पड़ा था, लेकिन वो snake plant अभी भी अच्छे हैं। तो इसलिए मुझे पता चला जो snake plant में बिना पानी के भी वह बहुत अच्छा चलता है। बस वह बैल्कनी में पड़ा था और बारिश के समय उसमें पानी गिरा था, लेकिन मार्च में जब लॉकडाउन हुआ था, मार्च, अप्रैल, मई, जून, चार महीना पूरा बिना पानी का वो रह गया। तो snake plant में कम पानी दीजिए, वो बहुत कम पानी चाहता है। अगर पानी चाहता है तब दीजिए, अगर धूप में है तब तो पानी ज़रूरत पड़ेगा, मिट्टी में है तो मिट्टी से भी थोड़ा बहुत उसको न्यूट्रिशन मिल जाता है और कभी-कभी पानी दे सकते हैं। तो snake plant को बहुत कम देखभाल की ज़रूरत होती है और यही कारण है कि ये प्लांट एक फेमस इंडोर प्लांट है। लेकिन ये बात भी समझना है, इंडोर प्लांट हम लोग जब भी कोई प्लांट को इंडोर में रखते हैं तो उसे बीच-बीच में धूप दिखाना भी ज़रूरी है, या तो ब्राइट सनलाइट दिखाना या डायरेक्ट सनलाइट कभी-कभी दिखाना बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी मतलब एक महीना में भी आप दिखा सकते हैं। अगर आपको टाइम नहीं है, बाहर कहीं रखते हैं या समय की अभाव है तो दो महीने में भी आप कभी-कभी धूप में दिखा सकते हैं। इस प्लांटर में देखिए, ये छोटे वाले डब्बे में मैंने इसे लगाया था, इसमें कोई होल भी नहीं है और ये मिट्टी एकदम कीचड़ बन गया था। और देखिए एक ही छोटा सा प्लांट मैंने लगाया था लास्ट कुछ ही महीने पहले और कितने सारे पप्स निकले हैं इसी बारिश में, इसी बरसात में निकले हैं ये सारे पप्स। बस एक प्लांट मेरा इसमें था, लेकिन इस बारिश में इतने सारे पप्स निकले हैं। अब इसमें से मैं सबको अलग कर रही हूँ। देखिए इस तरह से मैंने अलग कर दिया और इसमें जो बड़ा वाला जो प्लांट है उसमें इसको मैं इसमें शिफ्ट कर रही हूँ। तो इस तरह से आप एक प्लांट से बहुत सारे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बहुत बना सकते हैं, एक प्लांट से ढेरों बना सकते हैं। देखभाल बहुत कॉमन है, बहुत ही इजी है, इसे बेझिझक आप कहीं भी रख सकते हैं। रूम टेम्परेचर में भी रख सकते हैं, एसी वाले रूम में रख सकते हैं। आप अपना ऑफिस, आपके बैल्कनी, आपके बच्चों की पढ़ाई का टेबल वहाँ पे रख सकते हैं, किचन में रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट है, दूसरे प्लांट की तरह ये नहीं है, ये बहुत हार्डी प्लांट है।
बस बीच-बीच में धूप दिखाइए और फर्टिलाइज़र की उतनी ज़रूरत नहीं है, मैं उतना फर्टिलाइज़र देती ही नहीं हूँ। कभी-कभी मैं अगर गोबर की खाद देती हूँ तो 1-2 चम्मच मैं हर प्लांटर में दे देती हूँ, वो शायद साल में एक ही बार होता है, लेकिन मैं ऐसे देती नहीं हूँ। और वो कंस्ट्रक्शन वाली जो पत्थर है ये बहुत अच्छा काम करता है क्योंकि ये पानी अपने में सोख के रखता है। तो आप अगर आप एक ही बार अच्छे से पानी दे देंगे तो अगर शेडी एरिया में रखे हैं प्लांट को तो 2-3 सप्ताह भूल ही जाइए पानी देना, बहुत अच्छा रहता है। और अगर इंडोर में रखते हैं तो बीच-बीच में आप हल्की-फुल्की पानी दीजिए, पत्तों को आप पोंछ दीजिए, भींगी हुई कोई कपड़े से, कॉटन से आप उसे पोंछ दीजिए, पत्ता बहुत फ्रेश रहता है, स्प्रे कर दीजिए, बहुत अच्छा रहता है। और एयर प्यूरीफायर है तो आप बेडरूम में तो रख ही सकते हैं, बच्चों के रूम में रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। बेझिझक इसे लगाइए और एंजॉय कीजिए प्लांट्स की। प्लांट्स की देखभाल बहुत ईजी है। जो बिगनर है प्लांट लगाने के लिए, जो बिगनर है, जो आते हैं, जो प्लांट कैसे लगाए, कौन से प्लांट लगाए, तो उनके लिए ये snake plant बहुत अच्छा रहता है। आप आसानी से इसे रिपोर्ट कर सकते हैं, इसकी देखभाल कर सकते हैं, बिना बेझिझक देखभाल कर सकते हैं। और देखिए मैंने उसी डब्बे मैंने इसमें लगा दिया और मिट्टी थोड़ी बहुत दे के मैंने सारे कंस्ट्रक्शन वाली पत्थर इसमें दे दिया। तो इस तरह से मेरे snake plant बहुत सारे बन गए और ये 2 प्लांटर मैं गिफ्ट कर दूंगी और बाकी भी मेरे पास अभी बहुत सारे snake plant हैं। नीचे गार्डन में भी मेरा snake plant भरा पड़ा है, तो आप snake plant ज़रूर लगाइए, अपने घर में रखिए, किसी भी कॉर्नर में रख दीजिए, बेहद खूबसूरत लगता है। बहुत वैरायटीज़ इसके आते हैं, आप कोई भी वैरायटीज़ लगा सकते हैं। तो आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। मेरे साथ इतने देर बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत थैंक्स। नए वीडियो में बहुत जल्द मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार।